जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों जो मेरा आज का video है ये है defence pension पे। दोस्तों OROP 2 को लेकर जवानों की क्या मांगे हैं वो मैं आपको इस video में बता रहा हूं। दोस्तों सबसे पहली मांग है जवानों की कि सरकार जल्दी से जल्दी OROP 2 लागू करे, जिससे हर एक पेंशनरों की pension में बढ़ोतरी हो, उनकी pension रिवाइज हो सके। दोस्तों दूसरी मांग है equal MSP की। जितनी ऑफिसर्स को MSP मिल रही है, जितनी एमएनएस को MSP मिल रही है, उतनी ही ओआरस और जेसीओस चाहते हैं कि हमें भी उतनी ही MSP चाहिए, equal MSP चाहिए। तो दोस्तों दूसरी मांग ये थी। तीसरी मांग है कि जितने भी सिपाही हैं, नायक हैं, उन सबको pension चाहिए एसीपी havildar की, क्योंकि दोस्तों इनकी इतनी क्वालिफाइंग सर्विस नहीं होती, तो एक्चुअल में इन्हें pension का बेनिफिट नहीं मिल पाता जितना मिलना चाहिए। तो इसलिए जितने भी सिपाही हो गए, नायक हो गए, इन सब की पेंशन सेट करी जाए एसीपी havildar के अकॉर्डिंग। दोस्तों चौथी मांग है जवानों की। दोस्तों जैसा आपको पता है कि सिक्स सीपीसी में एक टेबल थी चंद्रशेखर कमेटी की, उसमें जो पेंशन सेट करी गई वो करी गई फिफ्थ सीपीसी के टॉप अप स्केल से। तो यही जवानों का कहना है, यही सैनिक संगठनों का कहना है कि जिस तरीके से चंद्रशेखर कमेटी में फिफ्थ सीपीसी के टॉप अप स्केल से रैंक वाइज पेंशन सेट करी गई, ऐसी जब OROP आए तो उसमें भी टॉप अप स्केल से हमारी पेंशन सेट करें रैंक वाइज। तो दोस्तों ये थी चौथी मांग। दोस्तों एक और मांग है जो मैं आपको बता रहा हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सैनिकों का कहना है कि जिस तरीके से वेटेज के अनुसार पहले पेंशन सेट करी जाती थी, उसी फॉर्मूले को दोबारा अप्लाई करा जाए OROP 2 में, क्योंकि दोस्तों पहले जो वेटेज के अनुसार पेंशन सेट करी जाती थी उससे कई पेंशनरों को फायदा होता था, उनकी पेंशन में काफी बढ़ोतरी होती थी। तो दोस्तों यही जवानों का कहना है कि जिस तरीके से आप पहले पेंशन सेट करते आए हैं वेटेज के अनुसार टॉप अप स्केल के टॉप अप अमाउंट को लेकर, उसी तरीके से OROP 2 में पेंशन सेट करी जाए। तो दोस्तों एक ये छोटी सी मांग थी जवानों की। दोस्तों इसके रिगार्डिंग आपको कुछ पूछना है तो डायरेक्ट आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आपकी क्या राय है OROP 2 को लेकर, वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइए, या आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में भी पोस्ट कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो दोस्तों ऐसे एजुकेशनल वीडियोस मैं बनाता रहता हूं, लाता रहता हूं, ताकि आपको भी पता लगे कि पुरानी हिस्ट्री क्या थी OROP की, पहले कैसे पेंशन सेट हुई, आगे किस तरीके से क्या काम हो सकता है। तो इससे रिलेटेड मैं वीडियोस डालता रहता हूं। तो आप भी कमेंट करके बताइए कि क्या है OROP 2 को लेकर और भी मांगे सैनिकों की। तो चलिए दोस्तों video में एंड करता हूं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।